Subscribe कीजिए Technical Guruji चैनल को और बेल आइकन को दबाइए Latest technology videos सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, आप सभी ने अपने स्कूल या कॉलेज में पढ़ते समय एक बात अच्छे से जान ली होगी कि जो मटेरियल्स हैं वो होते हैं तीन अलग-अलग वैरायटीज के, यानी कि conductors, insulators और Semi Conductors. लेकिन क्या आप जानते हैं कि प्लास्टिक एक कंडक्टर है? आज आप इस वीडियो को आगे देखते रहिए और मैं आपसे इसी के बारे में बात करने वाला हूं। Namaskaar Dosto, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Technical Guruji. चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर मैं आपसे पूछता हूं बहुत ही एकदम एक झटके में बहुत ही कॉमन एग्जांपल्स की कंडक्टर क्या है तो आप बोल दोगे मेटल। मैं आपसे पूछता हूं कि इंसुलेटर क्या है तो आप बोल दोगे रबर्स या फिर प्लास्टिक्स। और अगर मैं आपसे पूछता हूं कि सेमीकंडक्टर क्या है तो आप बोल दोगे फॉर एग्जांपल Silicon. यहां पे दोस्तों आज तक हमने प्लास्टिक को एक इंसुलेटर माना है, एक बैड कंडक्टर ऑफ electricity माना है। इसीलिए आपको जो भी इंसुलेशन देखने को मिलता है इलेक्ट्रिक वायर्स के चारों तरफ, या फिर कई बार आप अगर कुछ काम करें electricity का तो आप ऐसे में प्लास्टिक ग्लव्स, रबर ग्लव्स वगैरह पहनते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि दुनिया में एक और चीज भी है जिसके बारे में शायद आपको नहीं मालूम होगा, और ये है दोस्तों Conductive Plastics. यानी कि ऐसे मटीरियल्स जो हैं तो प्लास्टिक, लेकिन वो दोस्तों हैं कंडक्टिव नेचर में, और उनकी मदद से हम आज की डेट में बहुत सारे काम कर रहे हैं और आगे चल के Electronics की दुनिया में ये बहुत बड़ा रिवोल्यूशन लेके आने वाले हैं। दोस्तों यहां पे ये जो चीज है ये आज की बात नहीं है, बहुत सालों पहले एक एक्सीडेंटल डिस्कवरी थी जिसके चलते पता लगाया गया ऐसे मटेरियल्स के बारे में जो कि हैं तो प्लास्टिक्स, लेकिन यहां पे उनके पास में ऐसी प्रॉपर्टीज हैं कि वो जो इलेक्ट्रॉन्स हैं अपने उनके थ्रू electricity को आगे ट्रांसफर कर सकते हैं, आगे भेज सकते हैं। दोस्तों आज की डेट में इंडस्ट्री में एक बहुत ही कॉमनली काम में लिया जाने वाला एक ऐसा मटेरियल जिसको हम कहते हैं pedot, जो आपके स्मार्टफोन में भी काम में लिया गया होगा, आपके कंप्यूटर में काम में लिया गया हो, जिसके बारे में शायद आपको आइडिया भी नहीं होगा, लेकिन ये है दोस्तों कंडक्टिव प्लास्टिक। अब आप सोच रहे होंगे कि यार कंडक्टिव प्लास्टिक मतलब इतनी क्या बड़ी बात है इसमें, हमारे पास में ऑलरेडी मेटल्स हैं जो अच्छे से कंडक्ट करते हैं, हमारे पास में सेमी Conductors हैं जिनको हमारी मर्जी से हम कंट्रोल कर सकते हैं, तो यहां पे Conductive Plastics का कंप्लीट रोल क्या है? दोस्तों यहां पे सबसे बड़ा जो रोल है वो है Flexible electronics में। आपके पास में एक मेटल है, लेकिन मेटल दोस्तों फ्लेक्सिबल नहीं होता है। आगे चल के मैं आपसे बात करता हूं ऐसे टेलीविजन्स की जिनको आप रोल कर सकते हैं, जो आज है मार्केट में बेसिकली, ऐसे डिस्प्लेज जो फ्लेक्सिबल हैं, ऐसे दोस्तों Electronics जो कंप्लीटली फ्लेक्सिबल हैं। मान लीजिए आपका जो अगला फोन होगा वो ऐसा हो कि आप उसको जितना चाहें उतना तोड़ ले मरोड़ ले, अगर वो बना है उसके अंदर अगर लगे हैं फ्लेक्सिबल कंपोनेंट्स, तो यहां पे दोस्तों हमें चाहिए ऐसे Conductive Plastics जिनकी मदद से हम उन कंपोनेंट्स को डिजाइन कर पाए। दोस्तों यहां पे न सिर्फ स्मार्टफोन्स में आपको बहुत ही कॉमनली एग्जांपल जो देने वाला हूं यहाँ पे, जो बहुत आज की डेट में कॉमन हो चुका है, वो है दोस्तों प्रिंटेबल Electronics का। यानी कि ऐसे इलेक्ट्रॉनिक सर्किट्स जिनको आप प्रिंटर्स को हैक करके थोड़ा सा मॉडिफाई करके और आगे चल के तो आपको स्पेशलाइज्ड प्रिंटर्स मिल जाएंगे जिनकी मदद से आप Electronics को किसी भी सरफेस पे प्रिंट कर सकते हैं। वो फ्लेक्सिबल हैं। आपने कपड़ा पहना है, आपका जो पूरा कपड़ा है, आपकी टी शर्ट, आपकी जैकेट, वो इलेक्ट्रॉनिक सर्किट से बनी है, लेकिन वो फ्लेक्सिबल है क्योंकि यहां पे दोस्तों हम काम में लेंगे तरह-तरह के ऐसे ही Conductive Plastics को। और यहां पे एक और बहुत बड़ा एग्जाम्पल दोस्तों जो है वो है solar cells का।
बड़े-बड़े सोलर पैनल्स जो आप देखते हैं काफी एक्सपेंसिव भी होते हैं, काफी हैवी भी होते हैं, लेकिन वो बनते हैं नॉर्मली Silicon से। अगर हम उनको बना लें किसी ऐसे conductive plastics से, उनको हम प्रिंट कर सकते हैं शीट्स पे, और बाद में दोस्तों किसी भी सरफेस के ऊपर आप बना सकते हैं कंप्लीट सोलर पैनल, जो कि बहुत ही लाइट वेट होगा, जिसकी कॉस्ट बहुत ही कम होगी। और यहां पे भी हम एक बार वापस से ही काम में लेंगे Conductive Plastics को। तो दोस्तों आज के बाद अगर कोई आपसे पूछता है कि जो प्लास्टिक है वो इंसुलेटर है या कंडक्टर है, अब अगर दो ही ऑप्शन है तो आपको इंसुलेटर ही टिक करना है, लेकिन अगर यहां पे आप डिफाइन कर पाओ तो आप ये बता सकते हो कि डिपेंड करता है, Conductive Plastics भी इस दुनिया में हैं। यहां पे दोस्तों इसको लेके तरह-तरह की चीजें सामने आई थी। कई बार क्या किया रिसर्च के टाइम पे कि आपने दो लेयर ली, बीच में आपने एक मेटल शीट लगा दिया, तो वो सब तरीके भी किए गए थे। लेकिन आप अगर डायरेक्टली उस प्लास्टिक की प्रॉपर्टीज को, जो आपके पॉलीमर है, अगर आप उनको थोड़ा सा चेंज कर दो, उनके बॉन्ड्स में आप जरा सा चेंज कर दो, अगर आप वहां पे इलेक्ट्रॉन्स की कुछ वहां पे डेफिशिएंसी क्रिएट कर दो, उसके बाद में होता यह है कि वो एक तरीके से ट्रांसफर होते रहते हैं और आपको कंडक्शन देखने को मिल जाता है। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा Conductive Plastics के बारे में, और आगे चल के आप इनको कहां पे काम में लेता हुआ देखना चाहेंगे, क्या आप चाहते हैं फ्लेक्सिबल फोन, मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में। फिलहाल के वीडियो में इतना ही, देखने आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको कोई सवाल सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आपने वीडियो लाइक शेयर नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए, और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसी ही वीडियोस लेके आता रहता हूं। फिलहाल के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।